मध्यप्रदेश के IPS ओफिसर विवेक राज सिंग इन दिनों सोशल मीडिय पर चर्चा का विशय बने हुए हैं। आखिरी बार उन्होंने अपना वजन आठवी क्लास में देखा था, तब उनका वजन 88 किलो था। NPA में 46 हफ्ते की कठोर ट्रेनिंग के बाद विवेक राज का वजन आखिरकार 104 किलो हो गया है। उन्होंने अपने एक सोशल मीडिय पर फोटो शेय करते हुए इस बाद का खुलासा किया है। फोटो में उनका ट्रैंस्फरमेशन साफ देखा जा सकता है। जिसके बाद से विवेक राज की तस्वीरे सोशल मीडियो पर वाइरल हो रही है। विवेक राज सिंग अपनी वेट लॉस जर्नी के बारे में बताते हुए फेस्बुक पर लिखते है कि एनपीय में वेट लॉस करना एक बड़ी उपलब्धी थी। पर रहा था। यहां तक की वजन बढ़ने से हाई ब्लड प्रेशर की समस्या होने लगी थी। ट्रीनिंग के दौरान काफी वजन घटाने के बाद अपनी सर्विस के शुरु आती सालों के दौरान एक बार फिर से कुकरेले का वजन बढ़ गया। उन्होंने फेस्बुक पर लिखा की मेरा वजन 138 किलो तक पहुच गया था। मैं खाने का शौकीन हूँ इसलिए बहुत खाया करता था। खाना फेकना नहीं चाहिए हमेशा मेरा आधर श्वाक क्या रहा। बेवक्त खाना और पेट भर जाने के बाद भी खाते रहना वजन बढ़ने का कारण था। IPS अधिकारी ने बताया कि उन्होंने वॉक करना शुरू किया और वॉकिंग करना मेरे जीवन का हिस्सा बन गया, जिसके बाद उनका वजन कम होना शुरू हो गया। वॉकिंग के अलावा, कुकरेले ने प्रॉपर डाइट का पालन किया, जिसके बाद उन्होंने 43 किलो वजन घटाने में कामियाबी हासल की। IPS अधिकारी विवेक राज सिंग की वेट लॉस जरूनी हर किसी के लिए एक मिसाल पेश करती है। जिस्थॉप लॉस्टी टेस्ट